जब हम आईब्रो बनाते हैं तो सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या आती है धागा चलाना तो हरकोई सीख लेता लेकिन धागे से प्रोपर शेप निकालना आईब्रो की बहुत दिक्कत आती है तो उसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत होती है वैसे तो मैंने कहीं सारी वीडियो पूर लेडिव बना रखी है जो की कपड़ा चैनील का उस पर हम आईब्रो की शेप निकालेगे तो उससे बहुत इजी लिए भी आईब्रो की से निकल जाते हैं लेकिन आज की वीडियो एक नया टोपिक लेकर एक नया तरीका लेकर आई हूं हमारे घर में काफी सारी जैसे कि पुरानी जीन्स पड़ी ही होती है हम लोग उससे पर भी आईब्रोड रो करके प्रैक्टिस कर सकते हैं तो मैं आपको बताती हूं कि किस तरीके से कर सकते हैं देखो सबसे पहले आप एक जीन्स ले लो जो भी आपके घर में पुरानी पड़ी हो जो बिल्कुल यूज की नहीं हो उसमें से हम लोग एक साइड की जो लैग होती है उसका बीच वाला हिस्सा लेंगे कंची से काट लेंगे क्योंकि जब हम इसे कपड़े को पहनेंगे ना ना पर तो यसी हिस्से पर प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोग नहीं देखा यह जो मैंने पीच लिया पुरानी जीन्स मैं से लिया और हमारा थाई का जो त्रेक्टिस हो जाए इस तरीके से बिलकुत सेम उसી तरीके से आई Wait पनाएंगे जैसे कि हम रिएल में बनाते हैं So I है प्रैक्टिस करने पना ने के कही सारे तरीके हैं लेकि एक तो जो मैंने बता रखे है सनील के कपड़े पर भी बनाते हैं उसके लिए आप आई बटन पर मैं वीडियो लगा दूँगी उसका लिंक लगा दूँगी आप लोग वाली वीडियो भी जरूर देखना क्योंकि उस वाली वीडियो को देखकर न आप लोग को बहुत ही आसानी हो ठागा चलाने की और प्रैक्टिस करने की और अगर वो वाला कपड़ा नहीं मिलता है तो आप लोग इस तरीके का तो इस तरीके से डार्क सी बना ले और इसे पैंट का जो कपड़ा ना जिन्स का इसे न अपने पैर में पहन लो जैसे हम लोग जिन्स पहनते हैं तो उससे क्या होगा यह लेगा भी नहीं और बिल्कुल फिटिंग के साथ आजाएगा हमारी तंग के उपर पैर के उपर ठीक ह देखो इस तरीके से मैंने पहले भी जिन्स पहन रखी थी मैंने उसी की उपर से जो है इसको जिन्स के जो टुकड़े को डाल लिया और शेम उसी तरीके से करेंगे देखो इससे नहीं फायदा है कि जिस शेप में आज परो निकाल लेंगे गोलाई में गुमाने की आदित पड़ जाएगे धाग्ये को इस तरीके से धाग्या पकड़ने की और चलाने की आदत हो जाती है हमें ध्यान क्या रखना है कि जब हम धाग्या चलाते है ना तो हमारी जो एक कैंची है यह इस तरीके से कॉपडे से टच होकर चलनी चाहिए दोनर साइड की न ऐसे प्रैक्टिस कर लो और अगर सनील का कपड़ा मिल जाए तो वो इससे भी बैटर ओप्शन है बाकि आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हो आपको यह तरीका कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो झालकर अगर खिए्यु कर लो और अबू आगर